नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों हम लोग बिहार S.S.E. में आप तक पूछे गए सभी परसनों के अधार पत जीके जीएस के सटिक और सांदर अस्टेडी कर रहे हैं जो परसन जीश चेप्टर से पूछा गया है उस चेप्टर में जितने भी अती महत्पुरुन परसने वो सभ कर रहा हो उससे आप कड़ी महनत और रेगूलर अस्टडी से आगे निकल जाते हैं और आसपास के छात्रों से ज्यादा जानना ही तो नोखरी है ठीक है इसमें देखिए मेट्रिक और इंटर का एक्जाम तो नहीं है कि तीन सो नमबर लाएं आप फरस्ट हो गएं इसमें य कड़ी महनत नियमित रूप से करते रहना है ठीक है यही सोंच के साथ पढ़ना है अब एकजाम कब होगा नहीं होगा यह सोचना आयोग का काम है आपका काम है बस पढ़ते जाना है जब तक आपका मेरिट में नाम ना आ जाए इसलिए हर पल का सदूपयों कीजिए यमना नदी के किनारे अस्थी थे ठीक है दिली सहर यमना नदी के किनारे अस्थी थे अब इंपोर्टेंट कोश्चन यहां से जो भी आता है वो सभी यहां पर देखते हैं अब जैसे कि आगरा किस नदी के किनारे अस्थी थे ताजमाल किस नदी के किनारे वो भी जमना यह बढ़ सब्सक्राइब किनारे अस्थिल्याख नदी किनारे अस्तिल्य स सव पतापती और यहां बाद दिली के बादें थोड़ा और कुछ जानते हैं तो सब्सक्राइब को में तो कभी आपको अनंगपाल और नी बनाएं घिया गया था तो लेप्चा जन जाती ये सिक्कीम में निवास करती है ठीक है लेप्चा जन जाती का निवास करती है सिक्कीम में निवास करती है अब सिक्कीम से कुछ महतपुर्ण परसनुक को एक्जाम में पूछा जाता है ठीक है तो जहां पर देखते हैं जैसे सिक्कीम भारत का 22 राज आजिका घठन हुआ था सिक्कीम की राजदानिक है तो गंटों आप भरतमान अभी मुख्यमंतरी को ने तो प्रेम सिंग है और शिक्कीम का भरतमान राजपाल को ने जन्संख्यां के दृष्ती से सबसे चोटा राजी कुन सा है तो वो सिक्की में धुम्हें Sidnak सबसे बढ़ा राजी सबसे चोटा है सिक्की में उसे याद रखना है चलिर अश्वाय ÖzSwak भारत में हरिता करांती ने सरवादिक किसे प्रवावात किया Demo सबसे अधिक उपजाव में बहुत अधिक व्रिधी हुआ था हरित करांती से तीन-चार अती महत्पुन परसने जो कि एक्जाम में बार बर रीपीट होता है तो हरित करांती से कौन-कौन सा प्रसन आता है तो देखिए एक्जाम की तैयारे करने का सांदर तरीका यही होता है कि जो भी प्रसन आपके सामने आए उससे रिलेडे जितने भी अति महत्पुन प्रसने वो सभी को एक साथ रिविजन करना है और खास करके कन्फुजन वाला अच्時間 यहां देखि लेंगे जिसे भारत में हरीत करांती कर लेटा और कशांद आपकर भारत में हरित करांटी के जनक ये पूछा जाएगा ने कि हरित करांटी के जनक को ने में और सजाने मैंस स्सक्राइब उझे बहुँए च form पिंदय कोब है चुज किसे दिया जाता है तो ऑपरेशन की क्वोष्ट को यहां से जो परसना आता है सब यहां देखते हैं परसन के संबन्द किसे दूध उत्पादन से गों जाता है ईस टैप के तीन परसनte हमेशा रिविजन करना या ली सा एकोड़ानी यह फोछा ल में पुछा जाता है जिस को एम नहीं गया है भारत में हरेत करांटी करना के जैनक में डिद्धा अन्युला मद्धिय Но अठन लुगा और विश्युमीन अधनकी को नोर्मन बढ़न हो गया तो यह तीन नाम है जोकि हमेसा वार बार आते रहता ऑगे ferm कि भारतिय मानक समय तथा Greenwich मध्य समय में कितना अंतर है तो कितने घंटे का अंतर है तो भारत को जो मानक समय है Greenwich मिन टाइम से सड़े 5 घंटा आगे है इसका कोरेटरेंसर है option number 2 सड़े 5 घंटा आगे है भारत का मानक समय ग्रीन विन टाइम से यहां से पंच्छे कोश्चन जो कि बार बर आता है यहां से बनता ही बनता है जैसे भारत का मानक समय कितना है तो भारत का मानक समय कितने मानक समय तो भारत का मानक समय पंच राज्ण से कोश्चन पूछा जाता है कि कि मद्यपरदेश उतर परदेश 36 गड़ यह से नहीं हो गया और फारत का मानक समय गुजरती Beginning एक कोच्टेन यह ए याद रखना आपको जिस्से की और भी question आपसे बन जाएगा। एक डिगरी दिसांतर बरावर चार मिनट होता है यह इयाद रखना आपको. एक डिगरी दिसांतर बरावर चार मिनट होता है. नेक्स्ट है कि भारत का लगवग पूरा छेत्र किस गुलार्ध में अस्ती थे तो अगर में देखते होंगे तो अगर यह गुलोग है ठीक है यह पृच्वी है तो भारत का है मालूँ भारत है यहां पर है यहां है भारत है ने यह थोड़ा सा यह रेखा से थोड़ा ऊपर है ठीक है भारत यह है यानि कि यह हो जाता है नोर्थ ठीक है यह नोर्थ हो गया और यह है इस्ट यानि कि उत्तर और पुर्व में है इधर है ठीक है यह है भारत यहां पर अस्थित है यहां है नोर्थ और इस्ट में है यानि कि उत्तर पुर्वी गुलार्द में है इसका एंसर कितना ह जाता है option number 2 और पूरवी गुलारत में भारत अस्थी थे ठीक है यहां से यह कोशन ओर आता है कि यह जो भूमेद रेखा है ठीक है यह भूमेद रेखा से जो भारत का भुभाग है यह वाला जो भूभाग है लास्ट कोर्णर जो तमिल नाडूग आता है तो यह भूमेद रे कोशन इसे देखते हैं जैसे कि पृठिवी की सता का कितने परतिसत जल से धाका है तो पृठिवी की सता का कितने परतिसत जल से धाका है एक 70 परतिसत जल से धाका है ठीक है और एक कोशन और याद रखने आपको कि पृठिवी पर कितना परतिसत स्वक्ष जल उपलब दे त सबसे आधिक जन्संख्यां घंद्व क्या कहलता है तो जन्संख्यां घंद्व क्या कहलता है कि परति बर्ग किलोँ मीटर मनुस्यों की संख्या पर तो अब कुछ कोशन यहाद रखते हैं जैसे सबसे अधिक घंसंखें से कहां अस्थी तो कन्या कुमारी का है यह तो में प्राइब कुमरी दिए को मेरें की भारत का दस्चिनतम मिंदू कहां कोमुररी केप कुमूरिन का है तो कन्याकुमारी में है ठीक है भारत का सबसे जो डगझिंतम मिंदू है केप कुमूरिन कपुमिन का है उत्री बिंदु कॉन सा है मुख्यभमी से जो उत्री बिंदु है इंद्रा कोल तो फिस्ट्वां परस्ती अनुसंधान संस्थान यह रूडकी में ठीक है अब रूटकी से एक कोर एक और कोस्टन आता है कूंसा नटे का भारत का पहला engineering college काहा स्थाप्रापित किया गया था तो IIT रूडकी में ही किया गया था दो question रूडकी सोगया kendri- Enterdrates भवन अनुसंदान संस्थान देख लेते हैं जो कि एक जाम में आता है और आने की पूरी संभावना है जैसे कि भारतिये बन अनुसंदान संस्थान का है तो देहरादुन में है और भारतिये पेट्रोलियम अनुसंदान संस्थान ये भी देहरादुन में है भारतिये पेट्रोलियम संस्थान और भारतिये बन अनुसंदान संस्तान ये दोनों का है देहरादून में अचा भारती क्रिसी अनुसंदान संस्तान का है तो दिल्ली में भारती क्रिसी अनुसंदान संस्तान दिल्ली में राष्टी ये डेरी अनुसंदान संस्तान करनाल हर्याना में हर्याना के करनाल में जो डेरी ऐसे और क बाए अइस भारत में इस पात का पर्थम कारखाना काल स्थापिट किया ख्यवल्ब कोश्जन है जो कि एक्जामें हमेशा वाहल वारो रिपीट होता है यह जमसेदपूर में जमसेदपूर कांज जहारखंड में भारत में इसपात का परथम कारकाना जमसेदपूर में अस्थापित किया था अब इस्पाथ कारकाना से संब्दीत कुछ कोश्य नहीं पर देखते हैं जो कि याद रहेगा दर्विड यानिकी दुर्गापूर ब्रिटेन के सहयोग से अब राउर केला जर्मनी के सहयोग से अस्थापित हुआ इसे याद रखना है राज यानिकी राउर केला जर्मनी के सहयोग से अब भिलाई और बोकारो ये रूस के सहयोग से अस्थापित हुआ था अच्छा, दुर्गापूर, रावर केला और भिलाई, ये तीनों इस्पास सन्यंद्र, दूतिये पंच वर्षी हो जना में अस्थापित हुआ था, ये याद रखना है, और बोकारों इस्पास कर खाना जो है, ये तीसरी पंच वर्षी हो जना में अस्थापित हुआ था, ने और एक आता है कि अंतरास्टी चाबल अनुसंदान संस्थान कहा है तो वो कहा है लोस बानोस में है लोस बानोस कहा है फिलिपिन्स में कि स्रबादिक मि Japan अस्थाल में घंगा ननुसं जाता है तो उद्गम अस्थाल किस नाम से जाना जाता है Smith गंगा नदी को भागरथी के नाम से जाना जाता है अब गंगा नदी से कुछ SSI CGL 2022 में question पूछा हुआ है ठीक है कि बरंपुतर नदी को बंगलादेश में क्या का जाता है तो जमुना के नाम से जाना जाता है और गंगा को पदमा के नाम से जाना जाता है तो रास्टी जलिये जीब कौन सा है गंगा डोलफिन रास्टी जलिय जीवे और करेंट अफ़र में कोज़ से नहाद रखना है कि एस या का पहला डोलफिन अनुसंधान संस्थान कहां अस्थापित किया गया है तो पतना में अस्थापित किया गया है नेक्स्ट है निमलिखित में से कौन सी पर्योजना, राउर केला इस्टील प्लांट को बिजली पर्दान करती है, अब राउर केला इस्टील प्लांट है कहां, तो यह है उडिशा में, ठीक है, और इसका एंसर है, बिजली पर्दान करती है कौन, हीरा कुंड बांध पर्योजना, अब हीरा हीरा कुंड बांद को सीयँ छाओन करते हैं इस याद ही रा सबसे लंबा बांद कौन सा है तो यह भारत एभाम ओसटान के सीमा रेखा को निरिधारित किया जाता है तो भारत और अफगनिस्तान के बीच सीमा रेखा कौन सी है तो वह है डुरंड रेखा ठीक है यह भारत और अफगनिस्तान के बीच पहले था लेकिन अब जो डुरंड रेखा है यह पकिस्तान और अफगनिस्तान के बीच रेखा जो और चीन के बीच जो सीमा रेखा है वो कौन सा है तो मेक मोहन रेखा है भारत और चीन के बीच मेक मोहन रेखा है और यह जर्मनी और पोलेंड के बीचे हिंडन बर्ग रेखा जर्मनी और पोलेंड के बीचे हिंडन बर्ग रेखा और रेड क्लिफ रेखा जो है यह भारत और और दो और कोष्यर यहां से नहीं से आता है, जीसीचे किन तारे बीच है यथीज़ती की पतंग है। यह उत्रि कॉरियाद दक्षिना के बीच हैं। और श्रीं उत्रि कॉरीजर पाड्य हैं। इतने सारे आपको याद रहना है। रेल्वे के यात्री डिब्बे निर्मित होते हैं तो रेल्वे के यात्री डिब्बा जो कहां बनता है ये पेरांबूर में बनता है ये पेरांबूर है कहां तो तमिल नाडू में है अचा यहां से पेरांबूर से एक कोशन ओवर आता है कि इंटिग्रल कोच फेक्टरी कहां ह तो यह पिरामबूर में ही है, इंटिग्रल कोच फेक्टरी का है, तो पिरामबूर में ही है, अब रेल की बात होई है, तो विश्व में सबसे पहली बार रेल कब चला था, तो 1825 में पहली बार रेल चला था, इंग्लेंड में, ठीक है, भारत में पहली बार रेल कब चला था, तो आठारा सो तिरपन में चला था, बंबई से थाने के बीच चला था अच्छा, रेलवे से एक कोश्टन और याद रखने आपको ओपरेशन मेरी सहली का संबन किसे है तो ट्रेनों महला यात्रियों को सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए और ओपरेशन मेरी सहली योजना का सुरुवात किया गया था नेक्स्ट है, कि भारत में सबसे कम बरसा वाला अस्थान कौन सा है तो भारत में सबसे कम बरसा होता है लेह में लेह का है, तो लड़ा के राजधाने लेह है ब्भारत में सबसे कम बर्षा वाला उल्य हो गया बिश्व में सबसे कम बर्षा कहाँ होता है भारत में सबसे दिपर मांसिन राम में में यह question भी कई बाग जामें आया भारत में सबसे अधिक बरसले बहारत में सबसे अधिक बरसले होती है 4 लोगों का निवास अस्थान कहा तोре करो लोगों का जो अहण जाती है यह कहां पादी प्रदेश में का निवास अस्थान कहां है तो यह यूपी में ठीक है अब इस टाइब के कोश्चन आता है जैसे कि भारत की सबसे बड़ी जन जाती कौन सी है तो भील जन जाती है सबसे बड़ी जन जाती है भील लेप्चा जन जाती किस राज में मुखेतर निवास करती है तो लेप्चा जन जाती है सिक्किम मे और गारो जन जाती है वो मेघाले में मुंडा जन जाती कहां पाई जाती है तो छोटा नागपूर के पठार में पाई जाता है नेक्स्ट है कि हजीरा उर्बरक कारखाना किस पर अधारी थे तो यह अधारी थे प्राकृतिक गेस पर हजीरा उर्बरक कारखाना प्राकृतिक गेस पर अधारी थे दोस्तों यह जो आपको अस्टेडी करवा रहे हैं यह सारा पेड कोर्स वाला मेटेरियल है ठीक है पेड कोर्स वाला मेटेरियल आपको फिरी में पढ़ाया जा रहा है इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इस सारा अश्टरी करवाऊंगा चलिए देखते हैं हजीरा की बात करते हैं तो हजीरा ये है कहां तो हजीरा ये गुजरात में ठीक है अब ये उर्वरक आया है उर्वरक से कोश्चन हो रहाता है कि भूरी करांती का संबंद किस से है तो उर्वरक उत्पादन से भूरी करांती का कर वायाओं कैसे देखे नागा अर्जुन ऐसे करें कि महा भारत में अर्जुन का शार्थी ओन तर्जुन का सार्थी कृष्ण ठीक है तो उसे याद रखेना नागा अर्जुन साघरबंध जब भी आ तो कृष्णा नादीपर तो कभी भूलिए का कंफूजन भी नहीं होगा और conception भी नहीं होगा नागार्जून अर्जून से क्रिष्ण से से किरेट कर देना नागार्जून बांध कुं सा कोद शब्षी है ठीक है एक कोशन आता है कि सबसे अधिक उचाई तथा सीधे ग्रेविटी वाला दुनिया का सबसे उचा बांध कौन सा है ग्रेविटी गुरुत्विये वाला जो सबसे उचा बांध कौन सा है तो भांखरा बांध है भांखरा नागल बांध है सतलज नदी पर है यह याद र अभी टाता है हीरा कुण बांग उडिशा में महानेधी पर। हीरा कुणड में सबसे लंबाना अदिये हैं nuevas iいき कोशण कि टिए ग्रामन विका संस्थान कहां अस्थी थे तो रास्त्री गुरामन विका संस्थान ये इस्थी आपका हैदराबाद में अब हैदराबाद से एक और कोश्चन आता है कि जो DNA फिंगर प्रिंटिंग संस्थाने वो कहां अस्ते थे तो हैदराबाद में अस्ते थे चार मिनार कहां है तो हैदराबाद में यह देखे एक है चार मिनार confusion वाला question आता है कि जूलता मिनार जूलता मिनार है वो अहमदाबाद में और चार मिनार जो है वो हैदराबाद में ठीक है और तेलंगना के राजदानी कहा है तो वो हैदराबाद है नेक्स्ट है कि भारत किस खनीज के उतपादन में अतनिर्भर है तो भारत जो है किस खनीज क किसका कारबन का अपरूब है अब ग्रिफाइट से एक अती महत्पुर्ण परसन यह आता है कि कौन सा एक मात्र अधातु है जो कि विद्दूत का सुचालक है तो यह अधातु है अधातु कि विद्दूत का सुचालक होता है लेकिन यह ऐसा अधातु है अधातु जो कि विद करनाटक में ठीक है और भारत का सबसे बड़ा सरन उत Πादयक राजी कुन सा है तो करनाटक ही ए ठीक है याद रखना要 और बिहार के किस जीला में सबसे अधिक सोनी का भंडार है तो जमूय में है ठीक है बिहार के किस जीला में सरबादिक Soneh का भंदार मिला है यह कोश्चन बिहार का टीचर झाम हुआ हूब इसमें पूछा हुआ है तो इसलिए आपको याद रखना है बिहार के सब्से अधिक जो सोने का भंदार की जीले में मिला तो जमुई में ठीक है अब जमुई से जो जो लोग हो है वो कोमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हम जमुई से हैं ठीक है और एक कोशन यह आता है इसी टाइप का कि पन्ना जीला पन्ना जीला यूँ किसके उत्पादन के लिए परसीद दे जैसे अब यहां यहां कि कोलार खाने किस के लिए परसीद दे इसलिए पन्ना जीला वाला कोशन पूछा जाता है तो आप सुने होगे हीरा पन्ना ज्वेलर्स तो हीरा की उत्पादन के लिए परसीद दे और हीरा का उत्पादन एक मात्र राज्य मध्यपरदेश के पन्ना में ही हीरा का उत्पादन होता ह ठीक है तो पन्ना हीरा के लिए फेमस है नेक्स्ट है भारत में कौन सा बिनिर्मार उद्योग सरवाधिक रोजगार उत्पन करता है तो सरवाधिक रोजगार किसमें मिलता है तो कपड़ा उद्योग मिलता है इसका correct answer है सूती बस्त्र उद्योग में सरवाधिक लोग काम करते ठीक है और भारत का सबसे बड़ा उद्योग को Mrs. रहने कि बोकारो इस्पात करखाने में किस वीदेशी देश का स्वयोग प्राप्त हुआ यári 2 ब्रूस के स्वयोग से अस्थापित हुआ था था अपको याद रखोंए भीरू बीरू और भीरू तो दियाने की बोकारो और भिलाई स्पास्तानियंतर ये दोनों रूस के सयोग से अस्थापित हुआ था रूस याने की यहाँ पर एंसर क्या है पुर्व सोवियत संग इसका पुर्व सोवियत संग रूस इसे ही का जाता ठीक है तो ये याद रखना है और दूर्गापूर ये बृटेन के सयोग से फिलाई रूस के सयोग से रावर केला जर्मनी के सयोग से अस्थापित हुआ था आचा भारत में पहला इश्टिल कहा अस्थापित किया गिया था? तो जमसिद पूर में अस्थापित किया गिया था आप मिट्टी से जितने भी महत्पुर्ण परशने जोगे एकजाम पर देखते हैं मिट्टी से कौन कौन से कोशन पूछा जाता है भारत में सरवाधिक छेत्रफल में कौन सी मिट्टी पाए जाती है तो जलोड़ मिट्टी पाए जाती है सरवाधिक उपजाव मिट्टी कौन सी है तो वो भी जलोड़ मिट्टी है और कपास की फसल के लिए सरवादिक उप्युक्त मिट्टी कौन सी है तो काली मिट्टी है और एक कोश्चन ये भी आ जाता है कि किसे रेगूर मिट्टी कहा जाता है तो काली मिट्टी को ही रेगूर मिट्टी कहा जाता है अज़ा चाय और कोफी के लिए सरवादिक उप्यु लुक्ते हैं और निएक है तो यह सारे आपको याद रखना है तो इस तरह से भारत कई दोस्त सही इसका एंसर दिये थे और 29 अगस्त जो किये मेजर ध्यान चंद के जन्म दिवस पर मनाया जाता है ठीक है और आज के कोश्चन है कि DRDO यानि कि Defense Research and Development Organization यानि कि रक्षा अनुसंदान एबं विका संगठन का अध्यक्ष कोन है अभी बरतमान में करेंट अफेर में आपको बताना है कि DRDO का बरतमान अध्यक्ष कोन है तो इसका एंसर आप कोमेंट में देजेगा और कोई भी डाउट हो तो कोमेंट में पुछेगा और एक चीज हमें से याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खाजाना है इसे छोटी छोटी बातों में खोने ना दे करते हैं